पिछले कुछ दिनों से लगातार पड़ रही कडाके की खंड और पाले से जहां आम जन जीवन अस्त वे अस्त हैं, वहीं खसलों के लिए भी ये खंड काफी नुकसान देहें ताबित हो रही हैं। इसी सब के बीच सायक विकास अधिकारी किसी रक्षा विकास खंड अवजलगर सुरिंदर कुमार से जानने की कोशिस की गई कि किस तरह से किसान अपनी फसलों का खंड एवं पाले से बचाव कर सकते हैं और अच्छी पैदावार ले सकते हैं। मैं सुरिंदर कुमार सायक विकास अधिकारी करशी रक्षा विकास खंड अवजलगर। किसान वाईयों जैसे कि आखको विधित है कि रभी मोसम चल रहा है। इसमें रभी मोसम में गेहूं, चना, मता, मसूर, सरसो की मुख्या फसले हैं। जैसे कि गेहूं में यूरिया की प्रिथम पहली टोप डेसिंग का समय है। तो किसान वाईयों से यह अपिन है कि किर्पया किर्शी विभाग बार बार यही जोड देता है कि संतुलित मात्रा में ही यूरिया का या उर्वरों को पिर्योग करें। किसान भाई को मैं यह आशोसन देना चाहता हूं कि विकास खंड अब जलगल में पर्याप्त मात्रा में यूरिया का इस्टोग है। कोई भी सोर्टेज रही है किर्पया कर अपने घरों में यूरिया का इस्टोग करने की कोशिस ना करें। दूसरी जब टोपडेशिंग का समय होगा तो उस पे उसी समय करें। यह आप लोग की वज़े से ही बजार में अनावस्यक कमी पैदा हो जाती है। जिससे कि इसका नुपसान आप लोगों कोई उठाना पड़ता है। एक और मैं संदेज देना चाहता हूं कि बजार में नैनो यूरिया भी आ रहा है। आप इसका भी पिर्योग करें। इसके भी बहुत बढ़या रिजाल्ट है। दूसरा मोसम अधिक ठंड़का है। गेहु में, आलू में या अन्य फसलों में भी इसको बोलते हैं कोल्ड इंजोरी जो अधिक पाला पढ़ने की वएसे या टैंप्रेचर, तापकरम, कम होने की वएसे फसलों में यह हो सकता है। इसके लिए किसान भाई अपनी फसलों को पाले से बचाने के लिए नमी परद्याफ्त मात्रा में बनाए रखें। या फसलों के या खेतों के चारों और या खेतों पर धुआं कराने की कोशिश करें। जिस से की पाला या पुहर का असर या प्रवाब खसलों पर कम से कम हो सके है धन्यवाद जाएं